Welcome to Shreeji food, मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बनाएंगे प्रोटीन से भरपूर दाल डोसा। ये डोसा बहुत ही टेस्टी होता है और कई लोग चावल नहीं खाते तो उस टाइम पे भी ये डोसा बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एकदम पतला और क्रिस्पी होता है, साथ ही में बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन ले ले, उसमें हम हाफ कप फॉक्सटेल मिलेट डालेंगे। ये एक तरह का बाजरा है जो इस तरह से दिखता है, एकदम छोटे दाने इसके होते हैं। ये किसी भी सुपरमार्केट में आपको मिल जाएगा। फॉक्सटेल मिलेट ऑर्गेनिक मैंने लिया है और अगर नहीं मिलता तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक दिया है। इसी के साथ हम डालेंगे वन थर्ड कप तुअर दाल, जो अनपॉलिश्ड तुअर दाल आती है बिना तेल वाली, वो मैंने इस्तेमाल की है। वन फोर्थ कप चना दाल डालेंगे। इसमें हमें बिल्कुल भी चावल का इस्तेमाल नहीं करना है। दो छोटे चम्मच उड़द दाल डालेंगे। अब इसे तीन से चार बार पानी से वॉश कर ले और फिर इसमें पानी डालकर इसे चार से पाँच घंटे के लिए भिगो के रखें। चार से पाँच घंटे के बाद जब आप देखोगे तो दाल अच्छी तरह से भीग कर तैयार हो गई होगी। इसे फिर से एक बार धो ले और फिर उसे ग्राइंड करना है। तो मीडियम साइज़ का जो मिक्सर का जार होता है वो मैंने लिया है। अभी क्वांटिटी कम है तो एक ही बार में हम सारी दाल ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी मैंने डाला है, फिर ज़रूरत अनुसार हम आगे डालेंगे पानी। थोड़ा सा जीरा डालें, जीरा भी वेट लॉस में बहुत ही हेल्पफुल होता है। और डोसा को टेस्टी बनाने के लिए मैंने सूखी काश्मीरी मिर्च ली है, जिसे भी हम तोड़ के इसमें डालेंगे, जिससे डोसा का कलर भी अच्छा आता है और टेस्ट भी अच्छा लगता है। अब इसे ज़रूरत अनुसार पानी डाल के इस तरह से गाढ़ा ग्राइंड करके तैयार करना है। तो बैटर बनकर तैयार है। इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब इसमें बाकी के मसाले करें तो थोड़ी सी हींग डालेंगे, क्योंकि इसमें दाल का यूज़ हुआ है तो हींग डालना ज़रूरी है, लेकिन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। नमक डालें स्वाद अनुसार। अच्छी तरह से इसे मिक्स करें और इसे फर्मेंटेशन के लिए रखना नहीं है, तुरंत ही डोसा बनाना है। तो एक तवी मैंने गरम करने के लिए रखी है। जब वो अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब गीले कपड़े से इसे पोंछ के नॉर्मल टेम्परेचर पे कर देना है। अब गैस की आंच धीमी रखनी है और जो डोसा का बैटर हमने तैयार किया उसे हम इसके ऊपर अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे। मैं यह डोसा एकदम पतला स्प्रेड करूंगी, तो इस तरह से हम इसे स्प्रेड करते जाएंगे।
अब गैस मीडियम फ्लेम पे रखना है। जब इसका ऊपर का लेयर इस तरह से थोड़ा ड्राई हो जाए उसके बाद इसके ऊपर हम तेल या घी डालेंगे। यहाँ पे मैंने मेल्टेड घी इस्तेमाल किया है। ये डोसा पकने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है, तो तीन से चार मिनट के बाद जब इस तरह से इसके किनारे अलग हो फिर ही इसे पलटाए। इस तरह पे अभी थोड़ा कच्चा लग रहा है तो इसे पकने देंगे। तो अराउंड चार से पाँच मिनट के बाद डोसा अच्छी तरह से पककर तैयार हो गया है। अब हम इसे फोल्ड करेंगे। आप चाहो तो दूसरी साइड भी इसे थोड़ा पका सकते हो, लेकिन ज़रूरत नहीं है इसे पकाने की, तो मैंने इसे फोल्ड कर दिया है। और इसी तरह से बाकी के डोसे बनाने हैं। तो अब हमारा हेल्दी डोसा बनकर तैयार है। आप इसे स्टफिंग के साथ भी बना सकते हो और ये चटनी और सांभर के साथ सर्व करोगे तो बहुत ही टेस्टी बनता है। अभी जो मेज़रमेंट लिया उससे पाँच से छः डोसा बनकर तैयार होते हैं। तो एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।